इस सीरफ का उपयोग थाइराइड की समस्या में उपयोग किया जाता है चलिए अब हम आपको बताते हैं थाइराइड कितने परकार का होता है पहला जो हमारा होता है हाइपर थाइरोडीजम और दूसरा होता है हाइपर थाइरोडीजम इसे आम तोर पर सभी लोग जानते हैं मोटा करने वाला थाइराइड और पतला करने वाला थाइराइड और इस सीरफ का उपयोग किस परकार की दिक्कत मरीज को क्या तकलीप रहती है क्या दिक्कत रहता है या फिर मरीज को कौन सा रोग रहता है या फिर डॉक्टर के दौरा मरीज को किन किन रोगों में यानि मरीज को क्या दिक्कत क्या समस्या रहती है तब डॉक्टर के दौरा इस सीरप का डोज क्या होता है इस सीरप किस परकार से डॉक्टर के दौरा कैलकुलेट करके दिया जाता है इस सीरप को पीना कैसे होता है एक दिन में कितना एमल पीना चा ये एक परकार से तितली के आकार के जैसा एक गरंथी होता है ये समस्या गर्दन में सौंस्नली के सामने ये समस्या होता है जब ये समस्या होता है तो आपका गर्दन में सूजन की समस्या आ जाता है यानि गर्दन के पास में स्वैलिंग की समस्या हो जाता है ये हॉर्मोन को का काम करता है T3 और T4 नामक हार्मोन को रिलीज करता है ये जो हार्मोन होते हैं ये हमारे मेटाबोलिजम को रेगलोट करने का काम करते हैं और जैसे कि अगर ये जो थाइराइड का हार्मोन है अगर ये गड़बड हो जाए तो हमारे बाडी में यानि हमारे सरीर में तमाम दि हाइपो थायरेडिजम वो कंडिसन होता है जिसमें हमारा थायराइड ग्लेंड बहुत कम हार्मुन बनाता है इसके कारड क्या क्या समस्या होता है चलिए जान लेते हैं जैसे कि आपका जब बढ़ जाएगा तो आपको ठकान की समस्या होने लगी और आपको घबड़ाहट के भी जैसा कभी-कभी महसूस होने लगेगा, आपको सुस्ती जैसा महसूस होने लगेगा, और जैसे कि अगर आप कोई काम करेंगे, या फिर कोई कहीं जाएंगे, या फिर कहीं जा रहे हैं, तो अगर रास्ते में आपको रुक-रुक कर जाना पड़ेगा, आपकी बाडी एकद जोड़ों में दर्द रहेगा मास फेसियों में अकड़न की समस्या रहेगी जब आपको एक परकार से कहीं जा रहे होंगे तो आपके गाठों में काफी ज्यादा दर्द रहेगी आपको उठने में बैठने में आपके पैरों के पंजों में पैरों के पंजों के एक तरीके से जो गाट होता है उसमें काफी ज़्यादा दर्द की समस्या रहेगा आपका जो कॉलिस्टराल का लेबल है ये भी बढ़ सकता है और आपका जो ब्लेड प्रेसर है ये भी इंक्रीज हो सकता है और इस समस्या में क्या होगा आपके बाल भी बहुत ज़्यादा जड़ने की समस् और आपको कभी-कभी ठंड़क के जैसा महसूस होने लगेगा। और कभी-कभी आपको क्या देखने को मिलेगा जो आपकी तचा है, यानि जो आपका इसकीन है, इसमें एक परकार से सूखापन आने की समस्या हो जाएगा, और आपके इसकीन पर खुजली के जैसा होना, वाली समस्या होने लगेंगी, यानि आपके इसकीन पर खुजली के जैसा महसूस होने लगेगा इस समस्या में, और जैसे कि आपके आखों के नीचे या फिर आखों में सूजन की समस्या हो जाना, आपको बार बार भूलने की जैसा समस्या हो जाना आप बार बार भूलने लगेंगी आपको कनफ्यूजिंग की समस्या रहेंगी आप कोई किसी से बात करेंगे या फिर आपको किसी बात को लेकर हमें ऐसा अपने दिमाग में कनफ्यूजिंग सा रहेगा या काप कनफ्यूज रहेंगे तो ये भी समस्या हो सकता है इस परकार की समस्या हाइपो थाइरेडीजम में हो सकता है और दूसरा जो होता है हाइपर थाइरेडीजम की चलिए हम आपको बताते हैं हाइपर थाइरेडीजम की क्या क्या समस्या होती है हाइपर थाइरेडीजम वो कंडिशन होता है जिसमें हमारा thyroid gland बहुत ज़्यादा हार्मोन रिलीज करने लगता है। इस समस्य के कारड क्या क्या होता है। जैसे कि जो आपका दिल का धड़कन है यानि जो आपके दिल का धड़कन है ये भी बढ़ सकता है। जैसे कि इस समस्य में आपको एक चीज और देखने को मिलेगा आपको भूक तो बहुत ज़्यादा लागी यानि आप खाना भी बहुत ज़्यादा खाएंगे लेकिन अगर आपका जो वजन है न वो घटता रहता है यानि आपका वजन बढ़ेगा नहीं घटता रहता है ये भ घबड़ा हट के जैसा महसूस होने लगता है और आपको नीद नहीं आएगा और आपको एकदम घबड़ा हट के जैसा महसूस होगा चिड़ चिड़ा पन के जैसा महसूस होगा अगर आप किसी से बात करेंगे तो आपको एकदम चिड़ चिड़ा पन के जैसा हो जाएंगे तो ये सारी समस्याइं होती हैं और आपको अधिक पसीना आने के भी समस्या रहती है इस परकार की समस्या हाईपर थाइरोडिजम में हो सकता है इन दोनों समस्याओं को ये जो सीरफ है ये ठीक करने का काम करता है ये सीरफ काफी अच्छा सीरफ होता है ये सीरफ डाक्टर के और वो एक परकार से बहुत ज़्यादा ये समस्या बढ़ जाती है तब भी समस्या को ठीक करने के लिए डॉक्टर के दौरा ये मेडसीन काफी ज़्यादा पेसकराइब किया जाता है जिससे मरीज को अगर जो थाइराइड की समस्या रहता है वो जल्द से जल्द ठीक हो जात है और जैसे कि जो थाइराइड की समस्या होता है थाइराइड की समस्या महिलाओं में ज़्यादा देखा जाता है पुर्सों में कम और महिलाओं में थाइराइड की समस्या ज़्यादा होता है चलिए हम आपको इस सीरप के डोज के बारे में बताते हैं इस सीरप का डोज ड निर्धारित करके पीने के लिए बताया जाता है लेगिन जो एडल्ट में इस सीरफ का डोज होता है दस एमल सुबा दस एमल साम को पीने के लिए डॉक्टर के दौरा बताया जाता है या फिर दिन में एक बार भी पीने के लिए ये सीरफ बताया जाता है चलिए अब हम आपक कि इस सीरफ का कोई खास साइड डिफेक्ट नहीं होता है बट अगर आप ये सीरफ ओवर डोज की मातरा में लेंगे तो आपके पेट में दर्द हो सकता है आपको बहुत जदा नीद की समस्या आ सकती है आपके स्कीन पर खुजली की समस्या हो सकती है इसके अलावा याद आपको और कोई दिकत और कोई समस्या है तो एक बार अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट के पास आप जाएं आप अपनी दिकत परेसानी बताएं उसके बाद में आप कोई भी मेडिसीन कोई भी दवा लें झाल झाल झाल